ओबीसी यानी कि अन्य पिछड़ा वर्ग में कुछ मुस्लिम जातियों को आरक्षण देने वाला मामला Rajasthan भी पहुँच गया है। जी हाँ, बंगाल से शुरू हुआ ये पंगा अब Rajasthan में भी नजर आ सकता है कि लोकसभा चुनाव के नतीजे आ जाए, उसके बाद की सियासत में यह मामला सामने आ सकता है कि मुस्लिम समुदाय की कई जातियों को ओबीसी से बाहर होने का रास्ता देखना पड़ सकता है। ओबीसी में आरक्षण पाने के लिए जितनी बड़ी जद्दोजहद देखी गई है वह दूसरी शेड्यूल्स में नजर नहीं आती। और हाल ही में इस मुद्दे पर बंगाल में ममता बनर्जी की घेराबंदी के लिए भाजपा ने इसको मुद्दे को प्रभावी तरीके से इस्तेमाल किया, जहाँ गृह मंत्री अमित शाह से लेकर कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने इस मुद्दे को प्रमुखता से उठाया था। अब Rajasthan में भी सरकार के मंत्री अविनाश गहलोत कह रहे हैं कि हमारी सरकार यानी कि भजनलाल शर्मा की सरकार ओबीसी के तहत मुसलमानों को दिए गए आरक्षण का रिव्यू करेगी। गहलोत ने कहा, अपनी तुष्टिकरण की राजनीति के तहत कांग्रेस ने उन्नीस सौ संतानवे से 2013 के बीच ओबीसी में 14 मुस्लिम जातियों को आरक्षण दिया, जिसको लेकर हमारे पास कई शिकायतें आई हैं। अविनाश गहलोत का ये जो बयान है, इससे पहले अगर अपन सुने कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी एक रैली में बोलते हैं कि कांग्रेस अक्सर एससी, एसटी और ओबीसी के लिए आरक्षण को कम करके मुसलमानों को देने की कोशिश करती है। हालाँकि भारत में मुसलमानों को एससी और एसटी में रिजर्वेशन नहीं है। इसके अलावा अगर अपन बात करें प्रदेश के मुख्यमंत्री या Rajasthan के मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की, तो उनका लखनऊ में दिया हुआ बयान कि ममता बनर्जी ने बिना कोई सर्वे किए सीधे ही 118 मुस्लिम जातियों को ओबीसी में शामिल करके सभी मुसलमानों को आरक्षण दे दिया। इस मुद्दे पर राजनीतिक विवाद लगातार तेज हो रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। ममता बनर्जी खुद इस मुद्दे पर आक्रामक हैं, BJP फैसले का स्वागत कर रही है जो कोर्ट का फैसला है, और PM Modi जो है वो इसको विपक्षी गठबंधन पे एक करारा तमाचा बताते हैं और बताते हैं कि Calcutta High Court ने अपने फैसले में 2000 बाद के जारी, 2010 के बाद जारी अन्य पिछड़ी जातियों ओबीसी के सारे सर्टिफिकेट रद्द कर दिया, यानी 2010 के बाद जिनको रिजर्वेशन में शामिल किया गया उसको रद्द कर दिया गया है। इसकी वजह से पांच लाख लोगों के ये जो प्रमाण पत्र है रद्द हुए हैं, जाति प्रमाण पत्र, और इसमें ज्यादातर लोग मुस्लिम हैं। इस लिस्ट में सतहत्तर कैटेगरी के तहत ओबीसी सर्टिफिकेट बांटे गए थे, ज्यादातर कैटेगरी जो है वो मुस्लिम समुदाय से हैं। और बंगाल की अगर बात करें तो कम्युनिस्ट सरकार जो है वो इस ओबीसी आरक्षण के दायरे को लेके आई थी और 2011 में Trinamool Congress वहां सत्ता में आई और अभी तक सत्ता में है ममता बनर्जी की सरकार।
राज्य सरकार की आलोचना करते हुए न्यायालय ने कहा कि ओबीसी के तहत 77 नई कैटेगरी जोड़ी गई और ऐसा सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक फायदे के लिए किया गया। ऐसा करना न केवल कॉन्स्टिट्यूशन का उल्लंघन है बल्कि मुस्लिम समुदाय का अपमान भी है। कोर्ट ने यह भी कहा, भले ही ओबीसी सर्टिफिकेट रद्द कर दिए गए हों, लेकिन इन सर्टिफिकेट्स पे जिन्होंने नौकरी हासिल कर ली या शैक्षणिक संस्थाओं में प्रवेश हासिल कर लिया या दूसरे कोई लाभ ले लिए, उन पे इसका असर नहीं पड़ेगा। अदालत ने बंगाल में पिछड़ी जाति कानून 2012 को रद्द कर दिया है। आ, कानून का सेक्शन 16 जो है वो सरकार को पिछड़ी जातियों से संबंधित अनुसूची शेड्यूल में बदलाव की इजाजत देता है। अब इसी शेड्यूल के तहत बंगाल में सरकार ने अन्य पिछड़ी जातियों में सैंतीस नई श्रेणियां जोड़ी। अदालत ने यह भी कहा कि 2010 से पहले ओबीसी के तहत दर्ज की गई छियासठ कैटेगरी के मामले में वो दखल नहीं देगी, यानी कि सतानवे से 2010 तक जो हुआ उसमें अदालत दखल नहीं देगी। यह मामला जो मैं बता रहा हूं ये पश्चिम बंगाल का है। लेकिन अब अगर Rajasthan की बात करें तो जहां भजनलाल सरकार ओबीसी में शामिल मुस्लिम जातियों के आरक्षण को रिव्यू की तैयारी कर रही है। लोकसभा चुनाव की आचार संहिता हटने के बाद सरकार हाई पावर कमेटी बनाएगी और मुस्लिम जातियों के ओबीसी कोटे का रिव्यू करवाएगी। सीएम भजनलाल शर्मा और सामाजिक न्याय अधिकारिता मंत्री अविनाश गहलोत ने मुस्लिम जातियों के ओबीसी आरक्षण का रिव्यू कराने की पुष्टि की है। दरअसल कांग्रेस राज में ओबीसी की चौदह से अधिक जातियों को अलग-अलग समय में आरक्षण दिया गया था। इनमें से कई जातियां ऐसी है जो हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों में, यानी कि चीता, मेरात, छिपा, काठा, इन जातियों को अगर देखें जो कि अजमेर, पाली के कुछ हिस्से में, ब्यावर जिले में पाई जाती हैं ज्यादातर, उसमें एक ही परिवार में दोनों धर्मों का पालन होता है, हिंदू भी और मुसलमान भी। तो अगर अविनाश गहलोत का बयान सुने जो ये कहते हैं कि कांग्रेस ने तुष्टिकरण की राजनीति के तहत अलग-अलग समय पर मुस्लिम जातियों को ओबीसी का आरक्षण दिया, तो यह अविनाश गहलोत का जो है बयान सुनते हैं अपन, क्या कहते हैं अविनाश गहलोत।
वर्तमान में प्रदेश में मुस्लिमों को ओबीसी वर्ग में कितना आरक्षण दिया हुआ है?
देखिए, कांग्रेस ने तुष्टिकरण की राजनीति के आधार पर संविधान में बाबा साहब अंबेडकर ने लिखा था कि धर्म के आधार पर किसी जाति, समाज, वर्ग को आरक्षण का लाभ नहीं दिया जा सकता है, लेकिन कांग्रेस ने Rajasthan में 1997 से लेकर 2013 तक, उन्नीस से 2013 तक कुल क्रमवार तरीके से तेरह मुस्लिम जातियों को ओबीसी के कैटेगरी के अंदर उनको डाला है और उनके सर्कुलर भी हमारे पास में है। इस पर निश्चित रूप से आने वाले समय में विभाग और सरकार रिव्यू करेगी और धर्म के आधार पर संविधान जिस चीज के लिए प्रोहिबिटेड है कि मना करता है, संविधान के अंदर लिखा हुआ है, तो उसके आधार पर जो दिए गए वो गलत है। निश्चित ही जिन चौदह कम्युनिटीज को मुस्लिम समाज की ओबीसी वर्ग का कोटा काट करके दिया गया, वो अलग से नहीं दिया, लेकिन ओबीसी के अंदर शामिल किया गया है, तो उसकी भी आने वाले समय में निश्चित ही हमारे पास में कई शिकायतें आई है। शिकायतों को हम लोग एक बार सत्यापन करवा रहे हैं, विभाग भी सत्यापन करवा रहा है। आने वाले समय में देखते हैं एक बार उच्च स्तरीय कमेटी की बिठाकर क्या होता है, आने वाले समय में देखेंगे।
गहलोत ये कह रहे हैं कि उनके पास कई तरह की शिकायतें भी आई हैं, जिनकी जांच करवा के कानूनी परीक्षण करवाएंगे। आने वाले समय में उच्च स्तरीय कमेटी बना के इस मामले में फैसला करेंगे। आप बता दें कि Rajasthan में करीब साढ़े नौ प्रतिशत मुसलमानों की संख्या है। 2011 की जनगणना के अनुसार नई जनगणना 2021 में हो नहीं पाई। और अविनाश गहलोत का ये जो स्पीच कहना है, क्योंकि जो पॉलिटिकल पावर की स्थिति है Rajasthan से कोई भी मुस्लिम जो है वो लोकसभा में आज तक भाजपा की ओर से तो कभी नहीं पहुंचा, कांग्रेस से दो बार मोहम्मद अयूब रहे हैं। इसके अलावा Rajasthan का जो बाकी जो सिस्टम है, पिछली बार विधायकों की संख्या नौ थी, इस बार कम हो गई, तो भाजपा से कोई भी टिकट तक नहीं दिया गया मुस्लिम समाज को। तो अब यह है कि अब जिस तरीके से भजनलाल सरकार जो है चार जून के बाद इस पर फैसला ले सकती है और BJP राज वाले कई राज्यों में यह हो सकता है कि ओबीसी में शामिल मुस्लिम जातियों के आरक्षण का रिव्यू किया जाए। और यह भी माना जा रहा है कि भजनलाल सरकार की जो कैबिनेट आने वाली कैबिनेट बैठक हो सकती है उसमें इस एजेंडे को रखा जा सकता है, क्योंकि राज्य सरकार के पास OBC reservation पर रिव्यू का राइट है, अधिकार है, यानी कि वो किसी भी जाति को शामिल करने या उसे बाहर करने का अधिकार रखती है। लेकिन प्रक्रिया थोड़ी जटिल है, इसके तहत सरकार को सर्वे करना होगा और सर्वे में साबित करना होगा कि फला जाति जो है अब आर्थिक और सामाजिक रूप से इतनी सक्षम हो गई है कि उसे रिजर्वेशन की जरूरत नहीं है। इसके लिए सभी जातियों का डेटा इकट्ठा करना होगा सर्वे में। जिन जातियों को आरक्षण से बाहर किया जाएगा वे जातियां उन्हें कोर्ट में चुनौती दे सकती हैं और कोर्ट में उन्हें बाहर करने के लिए जस्टिफाई करना इतना आसान नहीं होता। लेकिन इसमें वही राहत इंदौरी का शेर के यहाँ सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है, तो दूसरी जातियों का भी अगर सर्वे होता है कौन सी निकली है, तो कई सारी चीजें राजनीतिक रूप से अलग एंगल से देखना तय है। और ये माना जा रहा है कि मुस्लिम जातियों के ओबीसी आरक्षण पर अगर रिव्यू होता है तो सियासी विवाद होना तय है Rajasthan में। और ऐसा माना जाता है कि करीब 45 के आसपास विधानसभा सीटें ऐसी हैं जहां सीधे तौर पे मुस्लिम जो है वो प्रभावी करते हैं रिजल्ट को। Rajasthan में सर्वाधिक सर्वाधिक मुस्लिम एमएलए तेरह उन्नीस सौ अट्ठानवे में रहे थे, सर्वाधिक मुस्लिम मंत्री अट्ठानवे में तीन बने थे, इस बार भी थे, लेकिन पावरफुल ज्यादा रही नहीं है। कांग्रेस जो है इसे बड़ा मुद्दा बना सकती है। ममता बनर्जी भी कह चुकी हैं कि भाजपा मुसलमानों से आरक्षण छीनना चाहती है और उन्होंने कोर्ट के फैसले को मानने से इनकार किया है और उन्होंने कहा है कि ओबीसी तबके के लोगों को रिजर्वेशन मिल, मिलता रहेगा और यह लड़ाई आखिर तक जारी रहेगी। तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देने की बात की है, लेकिन Rajasthan में कांग्रेस क्या निर्णय लेगी यह देखने वाली बात होगी। और यह देखा जा सकता है कि अगर सर्वे होता है तो दूसरी जातियों के साथ भी सर्वे में क्या चीज़ें होती हैं, क्योंकि बहुत सारी जातियां ऐसी हैं जो आर्थिक रूप से या सामाजिक रूप से सक्षम हुई हैं और उन्हें ओबीसी से बाहर किए जाने की दरकार लगती हैं। आपको क्या लगता है, हमें कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।